रामनगरी Ayodhya की छटा आज देखते ही बन रही है। आध्यात्मिकता में रोशन रहने वाली Ayodhya रंग बिरंगे दियों की रोशनी से जगमगा रही है। Ram Janmabhoomi परिसर में सोमवार सुबह से जारी वैदिक Bhumi Pujan अनुष्ठान जारी है और आज सिद्ध स्थान हनुमानगढ़ी में पताका की भी पूजा हुई। इस बीच Ram Janmabhoomi तीर्थ क्षेत्र न्यास ने Ram Janmabhoomi मंदिर के प्रस्तावित मॉडल की तस्वीरें साझा की हैं।
पावन सरयू नदी के किनारे राम की पैड़ी का ये विहंगम दृश्य अनुपम है। ड्रोन से ली गई इन तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि Ayodhya किस तरह सजी धजी नजर आ रही है। बुधवार दोपहर को होने वाले Ram Janmabhoomi मंदिर के शिलान्यास के लिए तीन दिन तक चलने वाला Bhumi Pujan अनुष्ठान जारी है। Ayodhya के अधिष्ठाता हनुमान जी हैं, इसलिए हनुमानगढ़ी में आज पताका की पूजा हुई। इसके साथ ही विशेष रामर्चा अनुष्ठान भी चल रहा है। Ayodhya में कल भी सभी मंदिरों और घरों में रंग बिरंगे मिट्टी के दिए प्रज्वलित किए जाएंगे। Ram Mandir के निर्माण से पहले हो रही इस बेहद खास तैयारी में देश भर के प्रमुख तीर्थ क्षेत्रों समेत करीब 2000 स्थानों की मिट्टी और 100 नदियों का जल लाया गया। इस बीच Ram Janmabhoomi तीर्थ क्षेत्र न्यास ने दिव्य और भव्य बनने वाले Ram Janmabhoomi मंदिर के प्रस्तावित मॉडल की अंदर और बाहर की कुछ तस्वीरें आज जारी की हैं। न्यास के मुताबिक श्री Ram Janmabhoomi मंदिर विश्व में भारतीय स्थापत्य कला का अनुपम उदाहरण होगा। जन्मभूमि मंदिर के प्रस्तावित मॉडल के कुछ चित्र प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के हाथों कल दोपहर में शुभ मुहूर्त में शिलान्यास के कार्यक्रम से पहले वेदी पूजन संपन्न कराई जानी है। Bureau report, Rajya Sabha TV.